हेलो बच्चों, बात कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे हैं, मस्त हैं एंड सभी सेफ हैं। तो स्टार्ट करते हैं गाइज आज के सेशन को, क्योंकि सेशन रहने वाला है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है। सबसे पहले यार सेशन को ना शेयर कर दो जल्दी से, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को ये सेशन जाए, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनके Half Yearly Exam आने वाले हैं। मैं बिल्कुल भी आपका ज़्यादा टाइम नहीं लेने वाली, क्योंकि मुझे पता है काफ़ी बच्चों के Half Yearly Exam चल रहे हैं एंड उनको इस टाइम पे ये जानने की ज़रूरत हो रही है कि मैम आखिर हम किस तरीके से पढ़ें, ऐसे कौन से टिप्स हैं जिनके ज़रिए हम लोग अपने एग्जाम में अच्छे मार्क्स ले सकते हैं। तो मैं आपको सिर्फ टॉप थ्री टिप्स बताऊँगी, याद रखना, और इन्हीं टिप्स को फॉलो करके आप अपने Half Yearly Exam में अच्छे मार्क्स ले सकते हैं। सबसे पहले जानना ज़रूरी ये होता है कि यार क्या Half Yearly Exam ज़रूरी है? देखो बिल्कुल ज़रूरी है, क्योंकि एक आपकी इमेज होती है जो स्कूल के टीचर के सामने होती है, और जो स्कूल का टीचर होता है ना, कहीं ना कहीं उसके सामने ना आपकी आ, मतलब जो इमेज है वो अच्छी होनी चाहिए। क्यों? अगर ट्वेल्थ में कहीं ना कहीं वो आपको पढ़ाएगा तो आपके प्रैक्टिकल के मार्क्स होते हैं वो उसके हाथ में होते हैं। तो अपनी इमेज को इतना ख़राब भी मत करो। मैं नहीं कहती आप बहुत अच्छे बन के रहो, आप अच्छे से रहो, मतलब लाइक आपको ऐसा नहीं करना है कि आप कुछ भी नहीं कर रहे हो, ठीक है ट्वेल्थ में करेंगे जो करेंगे, क्योंकि अक्सर बच्चों के दिमाग में ये थॉट बन जाता है कि जब ट्वेल्थ में जाएंगे तभी पढ़ेंगे यार, अरे इलेवेंथ में कौन पढ़ रहा है, तो ये इस माइंड सेट के साथ तो रहना ही नहीं है। जितने नीट वाले बच्चे हैं वो तो इलेवेंथ से सीरियस हो जाएं, या फिर जिनको सीयूईटी का एग्जाम क्लियर करना चाहिए, यूनिवर्सिटी में जाना है, तो वो प्लीज़ इलेवेंथ से सीरियस रहें, है ना। एंड यहाँ पे जितने बच्चे ऐसे हैं जिनको ऐसा है कि यार ठीक है बस ले ली बायो, तो उनका तो कुछ कर नहीं सकते। एंड जो बच्चे ऐसे हैं कि भाई जिनको है कि भाई हमें तो पढ़ना है अच्छे से, तो प्लीज़ अपने Half Yearly Exam को अच्छे से दें। अब इलेवेंथ में जब बच्चा आता है ना, तो टेंथ में वो पता नहीं इतनी पढ़ाई कर लेता है कि वो इलेवेंथ में ठीक से पढ़ाई नहीं करता है। तो अपने ना ये जो आपके माइंड में जो थॉट होता है कि इलेवेंथ में नहीं पढ़ना हो, ठीक है इलेवेंथ तो हो जाएगी, तो हो जाएगी नहीं, इसको अच्छे से करो। जितना चीज़ें आप बहुत अच्छे से पढ़ सकते हैं उतना अच्छे से चीज़ों को पढ़ो, एंड इससे आपको हेल्प मिलेगी आपके ट्वेल्थ के कॉन्सेप्ट में, क्योंकि कुछ कॉन्सेप्ट रिलेट करते हैं और अगर वो वीक रह जाते हैं तो ट्वेल्थ में आपको प्रॉब्लम होती है, और वहाँ पे प्रॉब्लम होगी फिर आप बोलोगे कुछ समझ नहीं आता है। तो अच्छे से एग्जाम को दें एंड एक पॉजिटिव माइंड के साथ दें, ठीक है, डरे नहीं बिल्कुल भी। अब बात आती है कि किस तरीके से पढ़ना है, टॉप थ्री टिप्स कौन से हैं। तो सबसे पहली चीज़ देखो, यहाँ पे आधे बच्चे ऐसे हैं जिनका जो सिलेबस है ना वो लाइक कंप्लीट नहीं हुआ है, बच्चों ने पढ़ा नहीं है स्टार्टिंग से, लेकिन अब एग्जाम में आ रहे हैं भाई कितने चैप्टर, दस, बारह, आठ, सात, इस तरीके से चैप्टर। अब सारे चैप्टर्स को पढ़ने बैठो, क्योंकि एक ही चैप्टर इतना बड़ा हो जाता है कि आपको कम से कम एक हफ्ता तो चाहिए एक चैप्टर के लिए, है ना, अगर आप अच्छे से पढ़ रहे हैं तो। अगर जल्दी जल्दी में पढ़ रहे हो तो एक दिन में भी हो जाएगा। तो जो बच्चे ने चैप्टर नहीं पढ़े हैं उनके Half Yearly Exam आ चुके हैं, तो उन बच्चों से बस एक गुजारिश है क्या कि वो बच्चे क्या करेंगे, आपके जितने भी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, फॉर एग्जांपल मैंने बोला बेटा आपका यूनिट वन जो है, ठीक है, यूनिट वन जो है उस यूनिट में आपके चार चैप्टर हैं, ठीक, चार चैप्टर में से मैंने बोला जो आपका क्वेश्चन है वो मैंने बोला भैया वर्गीकरण बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, द्विनाम पद्धति इंपॉर्टेंट आपका इंपॉर्टेंट आ जाता है, जिम्नोस्पर्म एंजियोस्पर्म जो है उनमें अंतर पता होना चाहिए। तो ये नहीं जितने, यानी कहने का क्या मतलब है कि जितने इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं वो टॉपिक आपको बहुत अच्छे से आने चाहिए, ठीक है। यानी कि भाई पूरी यूनिट नहीं आ रही, मैं कहती हूँ ठीक है कोई बात नहीं, एग्जाम टाइम है, अभी तक तुमने कुछ भी नहीं पढ़ा है, लेकिन तुम्हें एग्जाम अच्छे से देने हैं, तो जो भी आपकी जितनी भी यूनिट आ रही है, जितने भी चैप्टर्स आ रहे हैं, उनके जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है सिर्फ उसको पढ़ो, ठीक है, कि आखिर कौन सा क्वेश्चन डायरेक्टली आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। फिर बात आती है कि क्या ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव दोनों के प्रैक्टिस करें, क्योंकि कुछ बच्चे इस टाइम पे क्या करते हैं, अच्छे नंबर लाने के लिए या तो सिर्फ वो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते रहते हैं, ठीक है भाई पास तो हो ही जाएंगे, ऐसा उनके मन में रहता है, और कुछ बच्चे लगे रहते हैं कि ठीक है सब्जेक्टिव कर लेते हैं, एक लॉन्ग करेंगे एक शॉर्ट, पास मार्क आपके जो भी पासिंग मार्क्स होते हैं वो मिल जाएंगे। लेकिन नहीं, ऐसा नहीं जाना है। मैं बोलूंगी बेटा ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों की प्रैक्टिस करो, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की प्रैक्टिस भी करोगे, सब्जेक्टिव की, तो कहीं ना कहीं आपके अंदर ये रहता है ऑब्जेक्टिव अगर सारे ठीक हो जाते हैं, सब्जेक्टिव आप कुछ अच्छे ठीक कराते हो, अच्छे से लिख कर आते हो, तो आपको मार्क्स अच्छे मिल जाते हैं, है ना। तो बस वही आपको माइंडसेट के साथ चलना है कि भाई ऑब्जेक्टिव अगर अच्छे हो जाएंगे, सब्जेक्टिव भी आप क्वेश्चंस कराओगे तो कहीं ना कहीं नंबर अच्छे मिलेंगे, नंबर अच्छे मिलेंगे तो परसेंटेज अच्छी बैठ जाएगी, है ना। तो दोनों पर ही ध्यान दें, ऑब्जेक्टिव हो या फिर हो सब्जेक्टिव, ठीक है। <coughs> आगे की बात करते हैं रिविजन। जितने चैप्टर्स आ रहे हैं, मैंने बोला सात आ रहे हैं, आठ आ रहे हैं, जितने भी चैप्टर्स आपके सिलेबस में आ रहे हैं उन चैप्टर के जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक आपने पढ़े हैं उसको बार बार रिवीजन करते रहो, क्योंकि एक बार पढ़ के छोड़ दोगे चीज़ें दिमाग में नहीं बैठेंगी। तो जितना ज़्यादा रिवीजन करते रहोगे, मैं कह रही हूँ कि आप ठीक है, आप सिर्फ अपने टेबल चेयर पे पढ़ने नहीं बैठे हो, अभी आप नॉर्मल ऐसे ही घूम रहे हो, तो कॉपी अपने हाथ में ले लो और उसको याद करते रहो, रिवीजन करते रहो, घूमते रहो साथ साथ, है ना। तो कहीं ना कहीं रिविजन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो देखो एक बार टॉपिक को पढ़ लिया लेकिन उसको बार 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 दोहराते रहो, इससे फ़ायदा ये मिलता है कि आपके जितने भी जो टॉपिक होते हैं, जो भी आपने, यानी कि मैं कह रही हूँ थोड़ा ही पढ़ा लेकिन वो थोड़ा आपको ऐसा आता है कि एग्जाम में अगर आपने कर दिया तो आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे ही मिलेंगे, ठीक है। तो बस यही करना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को पढ़ना है, ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव दोनों को ही करके जाना है, प्लस आपके जो भी जितना पढ़ा है उसको अच्छे से रिवाइज करते रहना है, ठीक है। रात में करो, सुबह रिवाइज करो, चीजें दिमाग में रहेंगी अच्छे से, ठीक है। और जिन्हें बच्चों के पास समय है वो प्लीज बार बार उस चीज को रिवाइज करते रहें। तो यहाँ पे जब भी आपके एग्जाम है, दिसंबर में है, जनवरी है, उसके अकॉर्डिंग अपना एक शेड्यूल बना लो कि भैया मेरे पास इतना समय है और इतने समय में इतना आराम से कर सकता हूँ, तो बस वही आपको करना है, ठीक है। तो ये है आपके टॉप थ्री टिप्स आपके Half Yearly Exam में अच्छे मार्क्स लाने के लिए। और जितने बच्चे ऐसे हैं जो अभी भी सीरियस नहीं है गाइस, प्लीज सीरियस हो जाइए, ठीक है। आप क्योंकि इलेवेंथ बिल्कुल खत्म होने पर है, है ना, दिसंबर आ चुका है, किसी के आपके एग्जाम हो जाएंगे, है ना। और मोस्टली बच्चे जो हैं इलेवेंथ के वो फरवरी से पढ़ना शुरू कर देते हैं ट्वेल्थ का, जो कि सही भी है क्योंकि बोर्ड भी होता है फिर नीट भी। तो अच्छे से एग्जाम को दो, ठीक है। तो सभी को ऑल द बेस्ट, मैं मिलूंगी आपसे एक न्यू सेशन में, तब तक के लिए bye bye and take care guys.